नमस्कार दोस्तों, आज फिर हमारे साथ एक खास मेहमान है, परिचय के मोहताज नहीं है, आप सब जानते हो। अतीत उनका सेफोलॉजिस्ट का है, वर्तमान पॉलिटिकल एक्टिविस्ट का, नाम है yogendra yadav. और लगातार पिछले 10-15 दिनों से, जब से bharat jodo nyay yatra शुरू हुई है 14 जनवरी से, तब तक न्याय यात्रा में yogendra yadav लगातार दिख रहे हैं, चाहे वो बंगाल हो, चाहे मणिपुर हो, चाहे पूर्वोत्तर का राज्य हो, चाहे बिहार के कुछ हिस्सों में जहां Rahul Gandhi. और अब एक ब्रेक पर, विराम पर yogendra yadav दिल्ली में, तो हमें लगा कि योगेंद्र जी से बात की जाए कि अब चुनाव में लगभग 2-2.25 महीने हैं, तब इंडिया गठबंधन की दिशा क्या बन रही है। प्रधानमंत्री modi अगर डंके की चोट पर कल संसद में बोल गए कि अब की बार 400 पार एनडीए के लिए और बीजेपी के लिए 370, यानी 303 से 370 का आंकड़ा अगर टारगेट के तौर पर बीजेपी या प्रधानमंत्री modi रख रहे हैं, तो वो आंकड़ा क्या बीजेपी की हैसियत, ताकत या राजनीतिक मौजूदगी के मुताबिक है या उसका कुछ और मतलब है। इंडिया गठबंधन में जो दरारों की खबरें लगातार बीते 3-4 हफ्तों से आ रही थी, जो बड़ी दरार एक परी भी nitish kumar की इंडिया गठबंधन से रवानगी और बीजेपी के पाले में जाना, उससे कितना डेंट लगेगा। mamta banerjee की नाराजगी की खबरें, कुछ तेवर वाले बयान और mamta banerjee का यह कहना कि कांग्रेस अपने दम पर 40 भी नहीं जीत पाएगी और कांग्रेस में घमंड है और कांग्रेस में दम है तो यूपी में हरा कर दिखाए बीजेपी को, बनारस में हराए, प्रयागराज में हराए, तो इसका मतलब क्या है। और mamta banerjee की नाराजगी क्या इंडिया गठबंधन में एक और दरार पैदा करेगी। यूपी में अभी कुछ तय नहीं हुआ है। akhilesh yadav और कांग्रेस के बीच सीटों के समझौते को लेकर, सीट शेयरिंग को लेकर कुछ हकीकत, कुछ फसाना जैसी कहानियां बाहर आ रही। देश के बाकी हिस्सों में भी सीट शेयरिंग पर कोई बात नहीं हुई, लेकिन तस्वीर, लार्जर पिक्चर क्या है, yogendra yadav जी से समझेंगे। और yogendra yadav जी के पास चलने से पहले मेरे सामने उनके 3 बयान है, वो बहुत अहम है और वहीं से हम शुरू करेंगे, टेक ऑफ वही होगा। yogendra yadav जी का बयान है, अगर हम थोड़ा पास्ट में जाएं तो 8 महीने पहले बयान, मतलब उनके लेख का शीर्षक है जो उनका विश्लेषण है, माफ करें, उनका विश्लेषण था 2024 is now an open election. 8 महीने पहले yogendra yadav ने कहा 2024 अभी एक खुला चुनाव है, लेकिन जब नतीजे आए खिलाफ विपक्ष के या कांग्रेस के खिलाफ राज्यों में 3 दिसंबर को, उसके बाद उनका कहीं उसी तरह का विश्लेषण था 2024 is still not an impossible game, मतलब 2024 अभी भी इम्पॉसिबल नहीं है। और 8 दिसंबर का देख रहा हूं कहीं उन्होंने लेख लिखा इंडियन एक्सप्रेस में, 2024 के लिए विपक्ष अभी भी खेल में है। तो क्या वाकई विपक्ष अभी भी खेल में है? क्या 2024 का चुनाव अभी भी ओपन है? क्या 2024 का चुनाव वाकई अभी भी विपक्ष के लिए इम्पॉसिबल गेम नहीं है? यही हमारी बातचीत की बुनियाद होगी, यहीं से सवालों की शुरुआत। yogendra yadav जी नमस्कार और स्वागत है आपका।
नमस्कार अजीत भाई। आपने इतना ध्यान से मेरी बातों को देखा, सुना, इसी से मुझे लगा कि चलिए कोई पढ़ता तो है। कई बार मुझे लगता है कि <laughs> नेकी कर और कुएं में डाल, लिखा और उसको कुएं में डाल। आप देख रहे हैं, पढ़ रहे हैं और दरअसल आपने बिल्कुल ठीक जो मैंने कहना चाह रहा हूँ उस बात को एकदम सही पकड़ा है। मैं इन सब लेखों में इसका विश्लेषण नहीं कर रहा हूं कि क्या होने वाला है, क्योंकि जैसा आपने ठीक बताया वो मेरा पूर्व जन्म हुआ करता था अनुमान लगाना कि क्या संभव है, क्या सबसे लाइकली है, सबसे ज्यादा गुंजाइश और संभावना किसकी है। लेकिन जो आज मेरा वर्तमान आप बता रहे हैं एक राजनीतिक कार्यकर्ता के रूप में, उसमें मेरा इतना ही धर्म बनता है ये देखना कि संभावनाओं की सीमाएं क्या है। जैसे प्रधानमंत्री ने कल एक संभावना गिना दी कि साहब वो 400 पार करने वाले हैं, उसको अभी हम विश्लेषण करके देखेंगे कहां से होगा वो। एक राजनीतिक कार्यकर्ता के रूप में मेरा आज जो जितना विश्लेषण आपने बताया वो विश्लेषण ये देखता है कि संभावना के दो छोर क्या है, और उसका एक छोर ये है जो मैंने तब भी कहा, आज भी कह रहा हूं कि आज भी तमाम परिस्थिति के बावजूद हम ये नहीं मान सकते कि ये चुनाव क्लोज हो गया है। इसमें कोई संदेह नहीं है कि कई घटनाएं हुई हैं जिसकी वजह से बीजेपी आगे बढ़ी है, जिसकी वजह से विपक्ष को झटके लगे हैं, इससे कोई इनकार करने का कोई फायदा नहीं है। लेकिन क्या हम ऐसी स्थिति पे आ गए हैं कि अब मान लें कि ये इलेक्शन हो गया? वैसा नहीं है। और एक चीज मैं विशेष रूप से कहना चाहता हूं वो ये कि बीजेपी की फितरत है, प्रधानमंत्री का अंदाज है और उनकी ये रणनीति है कि ये माहौल बना दिया जाए, चुनाव से पहले ऐसा माहौल बना दिया जाए कि भाई अब तो हो गया, हो गया, निपट गया, निपट गया, निपट गया, और उतने में सब लोग हथियार डाल के बैठ जाए। तो ये जो पिछले कई दिनों से हम देख, कई हफ्तों से हम देख रहे हैं, जिसकी परिणति एक तरह से प्रधानमंत्री के दावे में आई, वो उसी साइकोलॉजिकल वॉरफेयर का हिस्सा है। और ये मानना पड़ेगा कि उस साइकोलॉजिकल वॉरफेयर में बीजेपी का कोई मुकाबला नहीं है और उसकी वजह से एक माहौल बनाने की कोशिश है। मैं सिर्फ यही कहता हूं कि चुनाव के आंकड़ों को आप उस माहौल और साइकोलॉजिकल वॉरफेयर के धुंध से बाहर जाके देखिए, और हम देखेंगे एक एक राज्य का आंकड़ा करके हम देख सकते हैं। जैसे प्रधानमंत्री ने कल कह दिया 370, अब 370 उनका बहुत ही फेवरेट आंकड़ा रहा है कई और कारणों से, 370 कह दिया, मतलब कि जो जितनी सीटें उनको 2019 में आई थी उससे भी 70 सीट फालतू आएंगी बीजेपी,
67 सीट अगर एग्जैक्टली बोले तो 67 सीट ज्यादा। हाँ,
67 सीट फालतू आएंगी। अब सुनने के लिए और लोगों को आतंकित करने के लिए, भ्रमित करने के लिए या कहिए लुभाने के लिए, ये सब बहुत सुंदर बातें हैं। लेकिन अगर आप अपने सामने एक <clears throat> table लेके, गणित लेके, स्प्रेडशीट लेके बैठेंगे, तो जाहिर आप अपने आप को पूछेंगे कि गुजरात में उनकी कितनी अधिक सीटें आ सकती हैं। 26 में से 26 उनके पास हैं। राजस्थान में 25 में से 25 ही थी, 24 जमा 1 थी उनके पास। मध्य प्रदेश में 28 में से 27 उनके पास थी। छत्तीसगढ़ में 11 में से 9 सीट उनके पास थी। हरियाणा में 10 में से 10, दिल्ली में 7 में से 7, हिमाचल में 4 में से 4, उत्तराखंड में 5 में से 5। अब बताइए इसमें कितनी बढ़ोतरी होगी? नहीं हो सकती, ठीक है। अब बढ़ोतरी कहाँ होगी? बस केवल मैं तो ये मैं नहीं कह रहा कि वास्तव में उनको कोई 26 में से 26 आने वाली है गुजरात में, मैं सिर्फ कह रहा हूं कि अब आप एक थ्योरेटिकल संभावना देखिए। केरला में अगर आप बीजेपी के नेता से, जी
अच्छा, मैं एक मिनट के लिए रोकता हूं। हम थोड़ा कंटेम्प्ररी चीज पर बात करके तब उस पर हम केरला पे जाते हैं, हम जाएंगे उस पर।
जी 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 जरूर जरूर
लेकिन कंटेम्प्ररी जो सवाल कुछ पैदा हुए yogendra yadav जी, कंटेम्प्ररी मतलब ताजा 10 दिन की बात कर रहा हूं कि 10-15 दिनों में जो तस्वीर बदली yogendra yadav जी, जिसमें बिहार में nitish kumar का एक मजबूत गठबंधन, nitish kumar आरजेडी का, उसका टूटना, और जिस 40 में से 39 सीटें 2019 में जीत गई थी बीजेपी और एनडीए का गठबंधन जीता था, जिसमें nitish kumar के 16 सांसद थे, और इस बार माना जा रहा था कि इस गठबंधन से बीजेपी को नुकसान इतना हो सकता है कि अकेले बीजेपी 17 पर जीती थी, हो सकता है 7 हो जाए, हो सकता है 8 हो जाए।
जी जी।
इसी बेचैनी और चिंता में nitish kumar को एन केन प्रकारेन पलटी कुमार nitish kumar भी बने और पलटी बाद बीजेपी बनकर ले आए। अब बिहार को अगर देखें हम पहले, तो ये कितना बड़ा डेंट देखते हैं। हम आते हैं सिलसिलेवार ढंग से, जरा बिहार से शुरू करते हैं, क्योंकि Rahul Gandhi की यात्रा भी बिहार में अभी।
डेंट है, इसमें कोई संदेह नहीं है। डेंट है, इसमें कोई संदेह नहीं है। डेंट इसलिए है क्योंकि देखिए अभी हम नैतिक इसका मूल्यांकन नहीं कर रहे, उसके बारे में तो मैं कह चुका हूँ, लिख चुका हूँ, क्यों मुझे बहुत दुख हुआ और क्यों ये तो बिल्कुल वोटर के साथ बिल्कुल धोखा है। मगर इस वक्त हम उसका नैतिक मूल्यांकन नहीं कर रहे nitish kumar जी ने जो किया। सवाल ये है कि उनके इस धोखेबाजी का, इस पलटेबाजी का कोई नुकसान होगा। nitish kumar जी के 2-3 महत्वपूर्ण वोट बैंक बताए जाते हैं। एक तो उनकी अपनी बिरादरी, कुर्मी बिरादरी, जो कि सेंट्रल बिहार के एक इंपॉर्टेंट इलाके में है। वो संख्या में बहुत बड़ी नहीं है लेकिन है। दूसरा, ईबीसी, बिहार के अति पिछड़े वोटर का उनके प्रति एक थोड़ा मोह रुझान रहा है। और तीसरा, नशाबंदी की नीति के कारण महिलाओं में उनका एक थोड़ा आग्रह रहा है। तो ये तीन nitish kumar जी की स्ट्रेंथ है।
ये तीनों उनके साथ पलट जाएंगी ऐसा नहीं लग रहा। ये जो आपने गणित बताया कि बीजेपी की 17 की 7 होने वाली हो सकती थी, ये सब गणित था जबकि महागठबंधन बना और शुरू हुआ। इस हकीकत को भी हमें ध्यान में रखना होगा कि महागठबंधन की जो संभावनाएं शुरू में दिखाई दे रही थी वो वास्तव में ग्राउंड पे उतर नहीं पा रही थी, क्योंकि nitish kumar का जो वोटर था वो राजद के साथ जाने को तैयार नहीं था और इसलिए महागठबंधन को कई तरह की परेशानियां आ रही थी, कई तरह की दिक्कत आ रही थी। तो इसलिए हम ये ना माने कि महागठबंधन बहुत ऊंचा कहीं पहुंचा हुआ था जहां से बहुत नीचा गिरा। दरअसल महागठबंधन अपनी जो संभावना, अपनी जो आशाएं उसने शुरू में जगाई थी, वो रियलाइज नहीं कर पा रहा था और उसकी वजह थी राजद और जदयू में एक जो जिच थी। तो इसमें कोई संदेह नहीं कि nitish kumar जी के जाने से कुछ वोट गिरेगा, लेकिन दूसरी तरफ महागठबंधन के जो अंदरूनी संघर्ष और अंदरूनी तनाव थे वो कम होंगे। दूसरा ये भी ध्यान रखिए कि ग्राउंड पे देखने वालों का सबका मानना था कि nitish kumar जी की पार्टी 16-17 सीट की दावेदार दरअसल थी नहीं, उसके लायक नहीं थी, उनका जनाधार काफी गिरा है। और सारी खेल के पीछे सच्चाई यही है कि नीतीश जी का जनाधार लगातार खिसक रहा है और वो किसी ना किसी तरह से अपनी कुर्सी बचाए रखने के लिए अपने गिरते हुए जनाधार के बावजूद पलटी मार के बचाए रखना चाहते हैं। तो एक जो दो तीन पक्ष, जहां एक मैंने कहा कि हाँ इससे नुकसान होगा, वहां दो तीन बात ये भी याद रखिए कि जिस महागठबंधन को नीतीश जी को 16-17 सीट देनी पड़ती, जो कि जिसके वो हकदार थे नहीं, उस महागठबंधन के पास अब अपने दूसरे एलाइज को देने के लिए सीट है। दूसरा ये भी है कि अब यदि वो कोशिश करें, क्योंकि अभी राजनीति में आपने बताया 2 महीने बाकी हैं, कई और फोर्सेस हैं जो नीतीश जी के उस तरफ जाने से जहां अकबकाहट है, जहां दिक्कत है, तो क्या उनमें से कुछ लोग उस पाले को छोड़ के अब इस तरफ आएंगे, जिसकी पहले संभावना नहीं थी, जिसकी पहले गुंजाइश नहीं थी, लेकिन आज गुंजाइश है। तो इस पूरे नफे नुकसान का मूल्यांकन हमें तब करना चाहिए जबकि पूरा अदला बदली पूरी हो जाए, जो मेरे विचार से अभी तक पूरी नहीं हुई है।
इसमें एक सवाल उठता है योगेंद्र जी, और मैं दर्शकों को बता दूं, इसके बाद तुरंत हम बंगाल पे बात करेंगे जो बहुत अहम है। और yogendra yadav बंगाल में, कोलकाता में mamta banerjee के साथ मंच पर दिखे थे, तो जरा समझेंगे कि mamta banerjee का तेवर अगर कांग्रेस के लिए बहुत तल्ख था, उस तरह से mamta banerjee ने कह दिया कि कांग्रेस अपने दम पर 40 भी नहीं जीतेगी कांग्रेस, और इतनी चुनौती दे दी, तो क्या कांग्रेस के प्रति उनके तेवर में जो तल्खी थी वो नरमी में बदली है? कुछ yogendra yadav को जानकारी है, इस पर आगे बात करेंगे, लेकिन उससे पहले जरा बिहार पर एक सवाल और कि जैसे अगर nitish kumar बीजेपी, एलजेपी और अगर खुदरा पार्टियां, इन सबको जोड़कर अगर एक पैटर्न देखे वोट शेयर का योगेंद्र जी, तो 52, 53, 54% वोट शेयर है। 19 को भी देखे, अगर पहले भी जाएंगे तो ये एक बड़े चंक के साथ एनडीए गठबंधन की शुरुआत होने के स्कोप है। अब उसमें कितना नीचे जाएगा कि क्या वो 40% से नीचे चला जाएगा, क्या वो बीजेपी की टैली जो 39 है, बीजेपी मतलब एनडीए की बिहार में बोल रहा हूं, और बिहार इसलिए सिग्निफिकेंट है योगेंद्र जी मुझसे ज्यादा जानते हैं, क्योंकि 4-5 राज्य जहां बीजेपी को ज्यादा नुकसान की संभावना थी और गठबंधन को पाने की संभावना थी, उसमें से एक बिहार था। तो 39 की टैली कितना नीचे आएगी?
अजीत भाई, इसमें तो कोई संदेह नहीं है कि आज nitish kumar जी के एनडीए में जाने के बाद कागज पर एनडीए कहीं बड़ा है। जैसे कि जिस दिन महागठबंधन बना था उस दिन कागज पर महागठबंधन बहुत बड़ा था, लेकिन जो हमने व्यवहार में देखा कि कागज पे बहुत बड़ा बनने के बाद कई महीनों में महागठबंधन अपनी ताकत में कमाया, बीजेपी ऊपर बढ़ी। इसी तरह से एनडीए की ताकत को आज हम केवल कागज के आधार पर न नापें। बिल्कुल ठीक है कि वो आज अगर सिर्फ आप गणित करके देखें तो वो काफी बड़े हैं। उसमें दो बात आप ध्यान रखें। नंबर एक तो कि एनडीए के लिए इन तमाम पार्टियों को जोड़ के रखना आसान नहीं होगा। चिराग पासवान ने बार-बार कहा है, एक बार नहीं, नीतीश जी के शामिल होने के बाद भी कहा है कि वो इस पे नाराज हैं, इससे असहमत हैं, दिक्कत है। उसको कैसे इकट्ठा करेंगे ये देखने की बात है। और दूसरा ये कि पिछले कुछ इस ये जो सरकार चली नीतीश जी के साथ राजद की, इस दौरान राजद ने और खास तौर पर tejashwi yadav ने अपनी स्थिति को, अपनी पब्लिक परसेप्शन को मजबूत किया है, ये दिखाते हुए कि हाँ, हम राज कर सकते हैं। और बिहार में इतने समय बाद लोगों को, जी, वही मैंने कहा,
और नौकरियों के सवाल पे खास तौर से, नौकरियों के सवाल पे खास तौर से जितनी नौकरियां दी गई, क्योंकि आज nitish kumar की पार्टी श्रेय ले रही है, लेकिन ये सच है nitish kumar तो 17 साल में जो नहीं कर पाए वो तेजस्वी ने किया।
इतने समय बाद बिहार में नौकरियां दी गई।
और जब तेजस्वी ने वादे किए नौकरियों के, तो nitish kumar का पुराना वीडियो वायरल होता है जिसमें कहते हैं कहां से देंगे नौकरी, जेब से देंगे पैसा, कहां से लाएंगे। लेकिन वही तेजस्वी और नीतीश के गठबंधन ने 16 महीने में किया, इसमें कोई शक नहीं। जी।
एग्जैक्टली। तो जो राजद के बारे में एक पहले छवि होती थी कि भाई राजद के बारे में क्या चलाया जाता था, अरे ये तो अराजकता है, जंगल राज है, कुछ नहीं होगा, इत्यादि इत्यादि। मैं समझता हूँ tejashwi yadav उसकी कुछ छवि को बदल रहे हैं और उसका उन्हें निश्चित ही फायदा होगा। nitish kumar के जाने से कई और ताकतें अब इस अलायंस में आएंगी, इसको मजबूत करेंगी, तो उतना एक तरफा नहीं होगा जितना कागज पे दिखता है। लेकिन ये सब कहने के बावजूद इस सच से इनकार करने का कोई फायदा नहीं है कि हाँ, nitish kumar जी के जाने से राजनीति में अल्टा पलटू राम और ये सब खेल किस लिए किया जाता है? क्योंकि अंततः लोगों को भरमाने में ये लोग सफल होते हैं। तो अगर बिहार के वोटर में इस तरह की बात ना आ गई, एक तो संभावना ये भी हो सकती है, कभी ना कभी राजनीति में ये भी होता है कि लोग तंग आ जाते हैं, क्या यार कमाल कर रहे हो, मतलब हमें उल्लू समझ रखा है क्या? अगर ऐसी बात आ गई तब तो नीतीश जी के जाने का असर बिल्कुल जीरो हो जाएगा। लेकिन आज की तारीख में शुरुआती बिंदु में nitish kumar जी के पलटने से एनडीए मजबूत है, लेकिन याद रखिए मजबूत होना काफी नहीं है। एनडीए का पलड़ा भारी होगा महागठबंधन पे, ये बात आप कह सकते हैं शुरुआती तौर पे। लेकिन ये याद रखिए कि केवल पलड़ा भारी होना एनडीए के लिए पर्याप्त नहीं है। उनके पास 40 में से 39 सीट है, केवल किशनगंज को छोड़ के सारी हर सीट तो उनके पास है इस वक्त।
बिल्कुल।
तो उन्हें 39 मेंटेन करनी है। और आप समझिए अगर पलड़ा भारी रहा और 40 में से 25 सीट भी ले गई एनडीए, तब भी उसे तो 14 सीट का घाटा है ना। तो जो प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि भैया हम 400 पार जा रहे हैं, हम ये कर रहे हैं, वो कैसे होगा?
नहीं तो इसका मतलब एक नंबर आपने बोला कि 39 में या 40 में से 25 सीट एनडीए, इसका मतलब आप एनडीए को 13-14 सीटों का नुकसान देख रहे हैं टोटल में से बिहार में अभी।
तो मैं अभी अभी मैं भविष्यवाणी नहीं कर रहा कोई अजीत भाई, मैं सिर्फ कह रहा हूं कि आप मिसाल के तौर पर कि मैं आपके शो पे कह रहा हूं कि हाँ, मान लीजिए कि एनडीए इस वक्त ज्यादा पलड़ा इस वक्त एनडीए का भारी हो गया है nitish kumar जी के जाने से, इस बात से इनकार नहीं।
अंदाज। हाँ सही।
पर यह बताइए क्या ये भारी हुआ है कि वो 40 में से 39 सीट लेने वाले हैं? भारी हो गया मतलब आप 25 सीट बराबर हो गए। पहले आपकी स्थिति उनके जाने से पहले हर कोई अनुमान ये लगा रहा था कि महागठबंधन 25-30 के बीच में कुछ सीट पकड़ सकता है और जो बीजेपी की साइड थी वो 10 से 15 के बीच में लिमिट हो जाएगी। अब nitish kumar जी के जाने से आप समझ लीजिए पलटा बिल्कुल पलट गया। अब मान लीजिए 25 इस साइड पे आ गए, 15 उस साइड पे आ गए, फिर भी नुकसान है। ये बात हम भूल जाते हैं। मैं सिर्फ ये बेसिक बात याद दिला रहा हूं कि एनडीए और बीजेपी के लिए स्टार्टिंग पॉइंट 40 में से 39 है, उसमें से कुछ भी जो कमी होती है वो उनको नुकसान है। ये बात हम भूल जाते हैं।
चलिए अब हम आते हैं, चूंकि एक ही स्टेट पर बहुत बातें हो सकती है, लेकिन मैं बंगाल जाने से पहले, क्या आप अभी भी उन बयानों पर जिसकी शुरुआत मैंने भूमिका में की, उन विश्लेषण पर कायम है कि ये 2024 का चुनाव अभी भी ओपन है और modi को हराया जा सकता है?
इस तथ्य से इनकार तो नहीं किया जा सकता कि पिछले कुछ महीनों में, पिछले कुछ हफ्तों में जितनी बड़ी संभावना विपक्ष के पास भारत जोड़ो यात्रा के बाद थी और उसके बाद जब इंडिया की स्थापना हुई, इंडिया को नाम दिया गया, कर्नाटका का चुनाव का परिणाम आ गया था, उस वक्त जो संभावना थी, आज उसकी तुलना में संभावना कम हुई है। लेकिन क्या खेल अभी खत्म हो गया है? क्या बिल्कुल मामला सेट हो गया है? मैं ये मानने को तैयार नहीं हूं, क्योंकि आज भी संभावना है कि बीजेपी को आप 272, 273 पर रोक दीजिए। ये संभावना मैं नहीं कह रहा कि आप इस समय बीजेपी को इस 200 सीट से कम पे आ जाएगी, बीजेपी एकदम बुरी तरह से हार जाएगी, वैसा चमत्कार तो कभी-कभार हो जाता है, मैं उस चमत्कार की बात नहीं कर रहा हूं। लेकिन 273 पे रोकना, यानी कि बीजेपी को पिछली बार जो आई थी उससे 30 सीट घटा देना आज भी संभव है, बशर्ते india alliance ठीक से लड़े।
नहीं, लेकिन नहीं योगेंद्र जी, ये तो बात फिर दूसरी हो गई। जब आप कह रहे हैं कि बीजेपी को 272 या 73 पर रोकना संभव है, तो 272 सीटें ही बीजेपी को 2014 में मिली थी और बहुमत का आंकड़ा जो जादुई नंबर है, मैजिक फिगर है, 272 है। तो अगर 272 पर रुक भी गई बीजेपी और बाकी एनडीए गठबंधन हो गए, तो सरकार तो modi जी की बन गई, फिर बन जाएगी।
नहीं, मैं जो कह रहा था वो ये कि 273 से पहले, मतलब मेजॉरिटी मार्क से पहले, आप देखें मेरे अंतिम आर्टिकल में मैंने एग्जैक्टली यही बात कही है।
अच्छा,
क्या बीजेपी को 273
बीजेपी की बात कर रहे हैं या एनडीए की बात कर रहे हैं? अकेले बीजेपी या एनडीए? बीजेपी, ओके ठीक।
बीजेपी की बात, और कुछ दिन पहले तक मैं कह रहा था कि देखिए एनडीए में तो कोई मेजर पार्टनर अभी बचा ही नहीं, लेकिन अब मेजर पार्टनर आ गए हैं। बीजेपी के लिए मैं जो कह रहा था और मैंने स्पष्ट यही कहा था कि बीजेपी को 273 से पहले रोकना, यानी कि मेजॉरिटी मार्क से नीचे पे रोकना आज भी संभव है, बशर्ते उसके लिए काम किया जाए।
हाँ, अब इसका
जी।
काउंटर सवाल है, क्या आप कह रहे हैं बशर्ते की काम किया जाए बीजेपी को 272 से रोकना नीचे संभव है। अब बात आती है कि 272 मतलब 30 सीट नीचे, लगभग 303 पर है बीजेपी, और उसके बाद एनडीए गठबंधन के बाकी घटक दल जो उनके हैं, छोटी छोटी पार्टियां, तो उस केस में अगर रोक भी लिए 270 पे या 68 पे या 69 पे या 71 या 72 पे, सरकार तो इसका मतलब एनडीए की बनने की संभावना आपके शब्दों से ही अगर हम मतलब निकालें तो यही है।
जब हम गणित में या किसी भी चीज के अंदर संभावनाओं पे देखते हैं तो हम उसके दो छोर देखते हैं, एक एक्सट्रीम, दूसरा एक्सट्रीम, और फिर उसमें देखते हैं दरमियानी चीज, है ना। तो आप इस वक्त जो बात कर रहे हैं वो दरमियानी चीज की है कि हाँ, अगर दरमियान होता है तो संभावना आज की तारीख में बीजेपी के सरकार बनाने की हो सकती है। इस बात से तो मेरे ख्याल से कोई व्यक्ति इनकार नहीं करेगा। लेकिन मैं जो बार-बार कह रहा हूं कि बीजेपी को आप 272 के आंकड़े से नीचे अगर रोकते हैं, ये कोई छोटी बात नहीं है, ये बहुत महत्वपूर्ण चीज है, क्योंकि इसका संबंध संविधान से है। ये जो चुनाव महत्वपूर्ण है, ये चुनाव इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि इसमें हमारा संविधान जो है वो दांव पे लगा हुआ है। और अगर बीजेपी एक अच्छी मेजॉरिटी लेके आती है और बीजेपी अपने एलाइज के साथ जिस तरह की मेजॉरिटी का दावा प्रधानमंत्री कर रहे हैं वैसा कुछ होता है, तो समझिए इस देश का संविधान गया। अगर बीजेपी कहीं जोड़-तोड़ करके सरकार में आती है, मान लीजिए बीजेपी 250 पे आ जाती है, मान लीजिए एनडीए भी 273 से नीचे रह जाता है, तो लोग कहेंगे ऐसे में नवीन पटनायक समर्थन कर देंगे, ऐसे में वाईएसआर पार्टी समर्थन कर देगी, ऐसे में केसीआर कर देंगे, हो सकता है टीडीपी तक ही समर्थन कर दे, ऐसे में सरकार बन जाएगी। मैं ये कहता हूं कि हाँ, हो सकता है ऐसे में भी सरकार बन जाए, लेकिन वैसी बनी सरकार का और खुद बीजेपी 300 से ऊपर लेके आती है जो सरकार बनेगी, या उस तरह का आंकड़ा जैसा प्रधानमंत्री दावे कर रहे हैं वैसा उसके नजदीक कुछ भी अगर आंकड़ा आता है, तो इन दोनों सरकारों के चरित्र में जमीन आसमान का फर्क होगा और कम से कम हमारे संविधान को वो नुकसान नहीं हो सकता जो कि दूसरी तरह की सरकार कर सकती है। क्या आज की स्थिति में हम इंडिया कोएलिशन की सरकार बनने की संभावना को खारिज कर रहे हैं?
तो
खारिज पूरी तरह नहीं कर रहे, लेकिन इसमें कोई संदेह नहीं है, हर व्यक्ति को मानना पड़ेगा कि पिछले कुछ महीनों में, दिनों में जो घटनाएं हुई हैं उससे वो संभावना पहले से कम हुई है। उसके लिए अगले 2 महीने में बहुत कुछ इंडिया कोएलिशन की सरकार, इंडिया कोएलिशन अपने आप में पूरी मेजॉरिटी लेके सरकार बनाए, उसकी संभावनाएं जो लोकसभा, ये जो विधानसभा चुनाव के परिणाम आए, चुनावों के बाद भी अब तो 2 महीना लगभग हो गया है, जिस तरह की चीजें इंडिया कोएलिशन में हम देखने की उम्मीद कर रहे थे कि भाई कोएलिशन स्पष्ट रूप से आगे बढ़े, कोएलिशन अपने आप किसी तरह का एजेंडा लोगों के सामने रखे, उस तरह की चीजें अभी तक नहीं हुई हैं।
अच्छा, संभावना जो कम हुई,
अभी 2 महीना बाकी है, मतलब पहले से कहीं ज्यादा काम करना होगा, ये राह आसान नहीं है।
अब वहीं आ रहा था जहां आप आ गए कि अब 2 महीने बाकी है, बल्कि मैं कहूंगा अब सिर्फ 2 महीने बाकी है और उसके बाद काम अभी क्या नहीं हुआ। काम नहीं हुआ है कि सीट शेयरिंग की तस्वीर अभी साफ नहीं है, काम नहीं हुआ है कि यूपी को लेकर अखिलेश और कांग्रेस को लेकर कोई अभी सहमति नहीं बनी है या सहमति बनने की दिशा तय हुई है तो अभी कुछ क्लैरिटी नहीं है। 16 तारीख को Rahul Gandhi की एंट्री यूपी में हो रही है, काम ये नहीं हुआ कि बंगाल को लेकर अभी मतभेद टकराव के बयान है जो मैंने जिक्र किया, और बाकी जगह भी कोई ऐसी तस्वीर साफ नहीं है। तो ये जो लेट लतीफी और देर हुई, जिसके बारे में एक आकलन, अनुमान या बयानों के आधार पर था कि ये दिसंबर तक हो जाना चाहिए था, जो 1.5 महीना डिले हुआ या 2 महीना, और जब साझा रैलियां और साझा रणनीति के साथ चुनाव में फुल फ्लेज उतरना चाहिए था, जो अभी कहीं उतरे नहीं, तो लगता है बहुत देर कर दी, हुजूर आते आते बहुत देर कर दी। भाई मार्च में नोटिफिकेशन हो जाएगा योगेंद्र जी, अप्रैल के दूसरे हफ्ते से पहले दौर का चुनाव शुरू हो जाएगा।
देर हुई है, इसमें कोई इनकार नहीं कर सकता। क्या देर ऐसी है कि अब रिकवरी नहीं हो सकती, ये मैं नहीं मानता। चूंकि अगर अब भी विपक्ष एक गति पकड़े और कुछ चीजें सार्थक रूप से होनी शुरू हो, क्योंकि नेगेटिव चीजों के साथ-साथ पॉजिटिव चीजें भी हो रही हैं। महाराष्ट्र में ये जो वंचित बहुजन आघाड़ी है, जिसका बहुत बड़ा जनाधार है, सीटें उनके पास नहीं है, एक है केवल, लेकिन उसका जनाधार बहुत अच्छा है, वो इस अलायंस के अंदर शामिल हो रही है। दूसरे अलायंस आसाम के अंदर कुल 11 पार्टियां मिलकर कांग्रेस को सपोर्ट करने की मुद्रा में आई हैं, एक व्यापक गठबंधन वहां बन रहा है। तो कुछ पॉजिटिव चीजें भी हो रही हैं, लेकिन अब आने वाले 2 महीने में इन्हें एक बहुत गति पकड़नी होगी। केवल सीट शेयरिंग में पहले दिन से कह रहा हूं, इंडिया गठबंधन जब बना उसका स्वागत करते हुए भी मैंने कहा था कि ये मत सोच लीजिए कि केवल सीट शेयरिंग से india alliance का काम चल जाएगा। india alliance अच्छा है चूंकि ये पूरे देश के सामने एक वैकल्पिक एजेंडा रख सकता है और जमीन पर कुछ वैकल्पिक आंदोलन कर सकता है। वो चीजें जब तक नहीं होती, वैकल्पिक एजेंडा की अभी भी हम उम्मीद कर सकते हैं, क्योंकि लोग जानना चाहते हैं कि ठीक है, modi ने बहुत चीजें नहीं की, लोग नाराज भी हैं, लोगों के अंदर एक दबी छुपी बेचैनी है। अगर आप दिल्ली के मीडिया और इसकी चकाचौंध को साइड में रख दें, साधारण लोगों से उनकी साधारण जिंदगी के बारे में बात करें तो लोगों में काफी बेचैनी है, दुख है, अनईज है। लेकिन वो पलट के देखना चाहते हैं कि भाई बाकी लोग क्या कर रहे हैं, वो क्या प्रॉमिस कर रहे हैं। अच्छा है बाकी सब पार्टियां एक साथ आ गई, क्या करेंगी? उसका स्पष्ट उत्तर आज भी नहीं है लोगों के पास। कांग्रेस इसका प्रयास कर रही है, बाकी पार्टियों का मिलके एक इंडिया गठबंधन के शुभ चिंतक के नाते मेरी ये उम्मीद तो होगी ना कि ये सब लोग मिलके मुझे बताएंगे कि भाई हम अगर सत्ता में आए तो हम ये 3, 4, 5 बड़ी चीजें करेंगे। वो तस्वीर आज भी देश के सामने नहीं है। देर हो रही है, असंभव नहीं है।
सही आपने कहा, सही कहा, कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बोलिए, हालांकि ये बहुत घिसा हुआ शब्द है 89 और 96 और उसके बाद, लेकिन एक होता है कि न्यूनतम साझा कार्यक्रम कि हम सब अगर सरकार में आए, चूंकि गठबंधन है 26 दलों का, हालांकि एक दल कम हो गया, तो हम ये करेंगे। लोग यही कहते हैं, बहुत सारे लोग, जो आपने खुद ही कह दिया कि modi ने ये किया, modi ने सांप्रदायिक राजनीति की, modi ने हिंदू मुसलमान कर दिया, modi ने देश को बांट दिया, modi ने सारे कोर इशू के सामने धर्म का मुद्दा आगे कर दिया, ये सब आप कह दीजिए, modi ने बेरोजगारी का समाधान नहीं किया, modi ने ये किया, लेकिन आप क्या करेंगे, वो एक जो एक थॉट जाना चाहिए, थॉट प्रोवोकिंग एजेंडा, वो एजेंडा अब तक नहीं आया कुछ। भाई आप एक ऐसे बात करना, बेरोजगारी महंगाई बेरोजगारी महंगाई, ये तो हो ही रही बात, इसमें कोई एक क्रिस्टल क्लियर कॉन्सेप्ट आप नहीं रख रहे।
और इसलिए महत्वपूर्ण है अजीत भाई, क्योंकि राजनीति का चरित्र बदल गया है। देखिए, बीजेपी ने जो ब्रांडिंग और मार्केटिंग शुरू कर दिया है, दुर्भाग्य इस देश का यह है कि ब्रांडिंग मार्केटिंग के अलावा कुछ नहीं करते वो। लेकिन अगर सामने वाले ने ब्रांडिंग और मार्केटिंग शुरू कर दी है, हर चीज का नाम, हर चीज का प्रचार, हर चीज की धूम, तो आपको न्यूनतम सच की ब्रांडिंग तो करनी पड़ेगी। कुछ चीजें अब Rahul Gandhi ने न्याय शब्द का इस्तेमाल करना शुरू किया है। चलिए, एक नई बात आ रही है जो कि कम से कम उसके सामने आप कह सकते हैं कि ये सिर्फ हिंदू मुसलमान करते हैं, हम न्याय की बात करते हैं। अब देश कहेगा ठीक है, न्याय के अंदर क्या-क्या आएगा। अभी भी हम अभी उसमें 5 बातें बताई हैं। उन्होंने कहा है कि ये न्याय युवा के लिए होगा, नारी के लिए होगा, किसान के लिए, श्रमिक के लिए और हिस्सेदारी का न्याय बोल रहे हैं। तो अब देश जानना चाहेगा कि भाई अच्छा इसमें क्या होगा, मुझे क्या मिलेगा। एक युवा जो कहता है युवा के लिए न्याय, उसको अच्छा लगता है सुन के, लेकिन फिर वो जानना चाहता है कि अच्छा आप क्या करेंगे। इन चीजों का जवाब मिलना होगा, और सिर्फ जवाब ही नहीं, जवाब एक तकनीकी ब्यूरोक्रेटिक भाषा में देने से काम नहीं चलता है। आपको एक राजनीतिक भाषा में, एक ऐसी भाषा में जो एक अंतिम युवा जो कि एग्जाम पे एग्जाम दिए जा रहा है, अपने आप को दोष दे रहा है, उस तक आप एक आशा का संदेश लेके जाएं, वो करना होगा। क्योंकि अब राजनीति का चरित्र बदल गया है। पुराने जमाने का काम नहीं हो सकता कि आप चुनाव से 10 दिन पहले, 15 दिन पहले एक मैनिफेस्टो जारी कर दें। वो जमाने निकल गए हैं। आपको आज चुनाव से 2 महीना पहले बताना पड़ेगा कि क्या बड़ी 4-5 चीजें आप देश के सामने ला रहे हो।
तो वो अब कब बताएंगे योगेंद्र जी? आप भी Rahul Gandhi की bharat jodo nyay yatra में रहे हैं, कई जगह तस्वीरों में आप Rahul Gandhi के साथ दिख रहे हैं और आप न्याय का जिक्र करते हुए कह भी रहे हैं कि लोगों के सवालों का जवाब जो जिस तरह से मिलना चाहिए नहीं मिल रहा है। तो ये आप लोग उसका हिस्सा हैं वहां न्याय यात्रा के भी, और एक शुभचिंतक तो आप कह ही रहे। तो ये कोई इस पर कोई चिंतन मनन या कोई एक शक्ल ये थॉट क्यों नहीं ले पा रहा?
चिंतन मनन तो हो रहा है। देखिए, ये कहना कि चिंता नहीं है विपक्ष के नेताओं को, जानकारी नहीं है, ये तो खैर बात सही नहीं होगी, काफी अनुभवी लोग हैं। दिक्कत ये हो गई है कि जितने प्रोसेसेस के थ्रू ऐसा कोई निर्णय गुजरना होता है इंडिया कोएलिशन में, उसमें मुझे लगता है कहीं सीट शेयरिंग ने प्राथमिकता ले ली है और बाकी सब चीजें थोड़ा सा पीछे रह गई हैं।
और सीट शेयरिंग का काम जो कि मैंने कम से कम उम्मीद की थी कि आज से 2-3 महीना पहले सुलट चुका होता, ताकि आप इन चीजों पर ध्यान दे पाते।
हाँ।
क्योंकि वो चीज में देरी हुई है, इसलिए ये काम ज्यादा टल गया है। मुझे अब भी उम्मीद है करनी चाहिए एक शुभचिंतक के नाते और राजनीति के एक विद्यार्थी के नाते कि जल्द ही कम से कम इनमें से कुछ पार्टियों की तरफ से अगर वो एक डॉक्यूमेंट रिलीज ना करें, लेकिन अगर सब अपने-अपने मंच से कुछ एक जैसी बातें कहना भी शुरू करते हैं, तब भी जनता पे असर होता है। उसकी उम्मीद अभी भी है मुझे।
अब बात आती है सीट शेयरिंग की। सीट शेयरिंग पर भी आने से पहले, जैसे मैं आज ही देख रहा हूँ, खबर छपी है कल की है वैसे, कि उद्धव ठाकरे का एक बयान है जिसमें एक जनसभा में उद्धव ठाकरे ने कहा कि modi जी आपने मुझे खुद दूर कर दिया और हम तो आपके दुश्मन पहले भी नहीं थे, अब भी नहीं है, आपने ही सेना से संबंध तोड़ने का फैसला किया। इस तरह की बात उद्धव ठाकरे ने कही और कहा कि शिवसेना आपके साथ थी, हमने पिछली बार भी आपके लिए प्रचार किया था और हिंदुत्व और भगवा ध्वजा आज भी कायम है। तो ये इसको लेकर लोग कह रहे हैं कि कहीं उद्धव ठाकरे भी तो नहीं कुछ बेचैन हो रहे हैं, कुछ नरम हो रहे हैं। तो इंडिया गठबंधन की बेचैनियों को इस तरह की आवाजों से कमजोरी तो नहीं मिल रही है?
मैंने पढ़ा इस चीज को, मुझे ऐसा महसूस नहीं हुआ। मेरी अपनी रीडिंग ये रही है अजित भाई कि इस गठबंधन में जो सहयोगी सबसे मजबूत और अनुशासित रहे हैं, उद्धव ठाकरे जी की शिवसेना उनमें से एक रही है। उद्धव ठाकरे या tejashwi yadav की राजद, इन सब ने और अपने डीएमके, इन सब ने काफी एक डिसिप्लिन भूमिका अदा की है। मैं काफी हैरान हुआ उद्धव ठाकरे जी की इस भूमिका से और एक सुखद आश्चर्य था। मुझे लगता है कि वो जो ये सब ये जो बातें उन्होंने कही हैं, ये एक भूमिका है अपने वोटर से जुड़ने की और उसे समझाने की कि क्यों वो आज modi के साथ खड़े नहीं हैं, क्यों उसका विरोध कर रहे हैं। और शिवसेना एक हिंदुत्व में विश्वास करने वाली पार्टी है, तो कोई नई बात है नहीं। वो वहां उस धरातल पे खड़े रहते हुए उसका विरोध कर रहे हैं, तो मुझे महसूस नहीं हुआ, हालांकि कोई मैं महाराष्ट्र की राजनीति का विशेषज्ञ नहीं हूं, लेकिन उद्धव ठाकरे इस सब के बाद क्या बीजेपी की तरफ नरम हो रहे हैं? नहीं। जिस तरह की गद्दारी बीजेपी ने उनके खिलाफ करवाई है, शिंदे समूह के माध्यम से जो तोड़ने का काम किया है, मैं नहीं समझता कि उसे उद्धव ठाकरे भूले हैं और मैं नहीं समझता कि उसे महाराष्ट्र की जनता भूलेगी।
चलिए अब आते हैं बंगाल पर। चूंकि बंगाल में आप थे, mamta banerjee के साथ आपने मंच शेयर किया, वो तस्वीरें वीडियो हमने देखा। सबसे सख्त तेवर mamta banerjee के हैं। mamta banerjee का ऐसा बयान है जो लग रहा है कोई बीजेपी का नेता बोल रहा हो कि कांग्रेस अपने दम पर 40 सीट भी नहीं जीत सकती है, 300 पर लड़ने की बात कर रही है, ये कांग्रेस का अहंकार है, हराना है तो यूपी में हराओ, अयोध्या में हराओ, प्रयागराज में हराओ, बनारस में हराओ। तो ये जो mamta banerjee अगर ऐसा कह रही है तो देश में जो वोटर है उनके सामने जा रहा है कि तो आपस में इस तरह के बयान दे रहे हैं। mamta banerjee का ये कहना जो सबसे उस घटक दल की सबसे जो गठबंधन की सबसे मजबूत घटक है, मुख्यमंत्री है, तो ये कुछ बात बिगड़ी है या बिगड़ी अगर है तो कुछ बात बनने वाली है, क्या है इसमें?
माने आपने कहा है, मैं उसको कहूंगा थी। उन्होंने 2 तारीख को ये बयान दिया ममता जी ने, बहुत कड़ा बयान था और काफी चीजें जो बिल्कुल पब्लिक में india alliance को धक्का दे सकती हैं, ऐसी बातें हुई। अब ये भी हमें देखना चाहिए कि उनका बयान कोई अपने एक शून्य में नहीं है। उनके बयान से पहले कांग्रेस के नेता अधीर चौधरी जी के कई बयान आए हैं, जो दरअसल काफी गैर जिम्मेदाराना बयान उनके रहे हैं। अधीर चौधरी जी ने कहा कि देखिए, अब पहले कांग्रेस विपक्ष की भूमिका अदा करती रही है, वो बात सामान्य है। जहां इंडिया गठबंधन के किसी एक पार्टी की सत्ता है, वहां इंडिया गठबंधन का दूसरी पार्टी विपक्ष की भूमिका तो अदा करेगी, वो सामान्य है। वहां एक दूसरे की आलोचना होगी, वो सामान्य है। लेकिन जब इंडिया गठबंधन बन गया, उसके बाद एक मर्यादा बन जाती है कि आप उससे आगे बढ़ के उसकी आलोचना नहीं करेंगे। मुझे महसूस हुआ कि अधीर चौधरी जी ने कांग्रेस और उनके नेतृत्व में बंगाल की कांग्रेस ने उस मर्यादा का एक नहीं कई बार उल्लंघन किया। मसलन उन्होंने ये कहा कि राष्ट्रपति शासन लागू हो जाना चाहिए। अब आप बताइए, आप बीजेपी से कह रहे हैं, केंद्र सरकार से, कि आप आइए बंगाल में चुनी हुई सरकार को बर्खास्त कर दीजिए, जो कि मेरे गठबंधन की सरकार है। ये तो मर्यादा के अनुरूप नहीं है। भ्रष्टाचार के आरोप थे, कांग्रेस ने भ्रष्टाचार के आरोप लगाए जो कि एक विपक्षी दल की तरफ से आ सकते हैं, लेकिन उससे आगे बढ़ के उन्होंने कहा कि सीबीआई और ईडी का छापा होना चाहिए, और छापा तो पड़ रहा है, पर विपक्ष ऐसे में, देखिए आपके डिफरेंसेस होंगे, मेरे आम आदमी पार्टी से डिफरेंसेस रहे हैं, लेकिन जब मनीष सिसोदिया को जिस तरह से गिरफ्तार किया, मैंने कहा देखिए डिफरेंसेस लाख होंगे, इस केस के बारे में मेरी जो भी मान्यता हो, लेकिन ये जो हो रहा है ये तो बिल्कुल सीधे सीधे राजनीतिक प्रतिशोध का काम है और हम सबको इसका विरोध करना चाहिए। कांग्रेस की ये भूमिका होनी चाहिए थी, वो भूमिका कांग्रेस ने नहीं दी। तो एक तरफ कांग्रेस की तरफ से अमर्यादित बातें हुई और उसके पलटवार के रूप में mamta banerjee की तरफ से काफी तीखे और तल्ख बयान आए।
जो दोनों ही चीजें नहीं होनी चाहिए थी। लेकिन मेरी ऐसी रीडिंग है, आप ज्यादा क्लोज निगाह रखते हैं, कि ये एक बार हुआ, कस के हुआ, लेकिन उसके बाद ऐसी कुछ चीज मैं देख नहीं रहा हूं। और मैं समझता हूं दोनों पक्षों में।
ये दो बार हुआ। एक बार उसके पहले mamta banerjee ने कहा कि हमें नहीं पता, हम अकेले लड़ेंगे।
जी जी जी,
एक बार जो कार से निकली और गुस्से में बोली, हाँ, और ये भी बोली वो कहाँ आ रहे हैं, इधर आ रहे हैं, बंगाल आ रहे हैं, हमें नहीं पता।
5-10 दिन अच्छा हुआ। जी,
एक नाराजगी वो, और दूसरी बार उन्होंने उस सभा में बोली जो उन्होंने 2 तारीख का जो mamta banerjee का
सप्ताह भर काफी तीखी बातें हुई दोनों पक्षों की तरफ से, और उससे जरूर एक धक्का लगा। और दूसरा ये भी देखिए, ममता दीदी दीदी हैं थोड़ा, और दीदी हैं और उनका पूरा देश जानता है कि वो जब अपना दिल खोल के बोलती हैं और कई बार बिल्कुल धड़ाधड़ गुस्सा है।
गुस्सैल भी है, गुस्सैल भी है, और अगर साफ कहें थोड़ी तुनक मिजाज है, जिसको बिहार में बोलते हैं, हिंदी अगर बोले तुनक मिजाज।
देखिए, वैसे एक बात बताऊं आपको, आप समझेंगे इस बात को। अगर औरत गुस्सैल और तुनक मिजाज ना होती mamta banerjee, ये मर्दों की सत्ता उनको मसल के फेंक चुकी होती आज से 30 साल पहले।
कोई शक, कोई शक।
<chuckles> mamta banerjee जहां है।
और लेफ्ट के गढ़ में जिस ढंग से सड़क से उठकर mamta banerjee घुस गई थी, आज भी उसका जिक्र करते हैं लोग 90 के दशक में, वहीं से तो mamta banerjee बनी।
जी हाँ, तो उस जी जी, तो उस तेवर से बनी है, तो उनके उस तेवर के पक्ष भी है, इसी तेवर के चलते वो बीजेपी से लड़ भी सकती हैं और इसी तेवर के चलते वो ऐसी बातें कह भी देती हैं जिसको देख के कई बार हम सब लोग बहुत मायूस होते हैं कि इतना कहने की क्या जरूरत थी। लेकिन देखिए, मुझे लगता है बुनियादी हकीकत क्या है बंगाल की। बुनियादी हकीकत ये है कि अगर कांग्रेस लेफ्ट अपने अगर कांग्रेस बीजेपी के टीएमसी के साथ नहीं जाती तो खुद कांग्रेस की 2 सीटें जो आज की तारीख में हैं, उनको खतरा है। कांग्रेस के नेता कुछ भी कहें, मैं समझता हूं वो इस इतना भी रियलाइज करते हैं कि उनकी उस 2 सीट को भी खतरा हो सकता है, क्योंकि असेंबली इलेक्शन में कांग्रेस की परफॉर्मेंस अच्छी नहीं थी। दूसरी तरफ टीएमसी जो भी कहे, सच ये है कि अगर टीएमसी और कांग्रेस अलग लड़े तो वहां कांग्रेस भले ही सीटें खुद न जीते, लेकिन टीएमसी को नुकसान हो सकता है, खास तौर पर इसलिए क्योंकि एक माइनॉरिटीज के वोटर का रुझान कांग्रेस की तरफ रहा है। और ये केवल इस यात्रा की बात नहीं है, इससे पहले वहां बाई इलेक्शन हो चुका है जो कि लेफ्ट के साथ उन्होंने मिलकर लड़ा था। तो इधर कांग्रेस को नुकसान है अलग होने में, उधर mamta banerjee को नुकसान है। और मुझे विश्वास है कि दोनों तरफ से इसका एहसास, जो क्षणिक जो कुछ भी हो गया, उसके बाद इसका एहसास ज्यादा काम करेगा। और मैं समझता हूं पिछले 2 दिन से थोड़ा ठंडक आई है और उम्मीद करनी चाहिए कि ये ठंडक <laughs> थोड़ा सी, हाँ, सीज फायर, अच्छा शब्द आपने कहा, थोड़ा सीज फायर हुआ है।
सीज फायर हुआ है।
और एक शुभचिंतक के नाते अब मेरा तो ये होगा कि भैया इस सीज फायर पे अब कुछ समझौता वगैरह भी हो जाए, ताकि चुनाव से, देखिए चुनाव से 4 दिन पहले आप समझौता कर लें, नॉमिनेशन से 2 दिन पहले आप समझौता कर लें, उससे वो बात नहीं बनती, क्योंकि बंगाल का जो असली सवाल है वो केवल बंगाल की 3-4 सीटों का नहीं है। मूलतः तो बंगाल में बीजेपी का मुकाबला करना है तो टीएमसी को करना है, है ना? कांग्रेस के जुड़ने या ना जुड़ने से 4 या 5 सीटों का असर पड़ता है, लेकिन जो देश भर में माहौल पे असर पड़ता है वो और भी बड़ा है।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
राजस्थान में बैठे वोटर को भी, राजस्थान में जो कांग्रेस को वोट देने का सोचता है वो भी मायूस होता है कि अच्छा ममता जी भी नहीं रही हमारे साथ, ऐसा सोच के। तो इसलिए मुझे लगता है
और बीजेपी भी यही नैरेटिव करेगी ना कि देखो आपस में सिर्फ फुटबॉल कर रहे हैं। कल पीएम modi ने कहा ही कि ये मोटरसाइकिल को का अलाइनमेंट तो मैकेनिक की तरह जान गए, लेकिन गठबंधन का अलाइनमेंट बिगड़ रहा है। तो इन्हीं बयानों से हुआ ना, तो बीजेपी तो यही कहेगी कि भाई तो आपस में लड़ रहे हैं, ये तो mamta banerjee उनका और इन सब में सिर्फ फुटबॉल हो रहा है।
बीजेपी कहेगी, और दुर्भाग्यवश इस देश का सारा मेन स्ट्रीम मीडिया भी इसी काम में लगेगा, वही उछालेंगे इन सारी चीजों को। इसलिए एक आज की परिस्थिति में और भी जिम्मेवारी बनती है कि इस बात को जल्द से जल्द समेटा जाए। दोनों तरफ से संयोग से मेरी दोनों तरफ के नेताओं से बात भी होती रहती है, दोनों तरफ इसका एहसास है कि इसकी आवश्यकता है, लेकिन कई बार राजनीति में बड़े सवाल जो है वो छोटी चीजों के तहत दब जाते हैं।
तो आप अब मैं एक सवाल मैं ऐसे पूछ लूं, आप पर निर्भर है आप जवाब देना चाहें या नहीं। क्योंकि आप कोलकाता गए थे, mamta banerjee के साथ मिले, मंच पर थे, तो कुछ बात इस दिशा में हुई होगी और Rahul Gandhi के कार्यक्रम से आप वहां गए तो जाहिर है, और Rahul Gandhi ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि mamta banerjee हमारे साथ इंडिया गठबंधन में, तो Rahul Gandhi और mamta banerjee के बीच yogendra yadav दूत की भूमिका में भी थे या हैं?
एक अच्छे पत्रकार की तरह आपने 2 और 2 को 222 बना दिया है। <laughs> ऐसा कुछ नहीं है। मैं आपको बता दूं मैं वहां क्यों गया था। mamta banerjee जी की पार्टी ने, टीएमसी ने मनरेगा के वर्कर्स के सवाल पर एक बड़ा धरना किया था, और ये सवाल है जिसके ऊपर मैं और मेरे साथी बहुत समय से काम कर रहे हैं। हुआ ये है कि केंद्र सरकार ने बंगाल के मनरेगा के वर्कर्स का 3 साल का वेतन रोक के रखा हुआ है, और किस बहाने से कि नहीं मस्टर रोल के अंदर दिक्कत है, हम इसकी जांच करेंगे। मतलब देखिए, राजनीतिक प्रतिशोध किस स्तर पे जा सकता है उसका आप नमूना देखिए। आपकी mamta banerjee से खुंदक है, उसकी खुंदक निकालने के लिए 21 लाख परिवारों का आपने मनरेगा का वर्कर, मैं वहां महिला मिला, इंटरव्यू मैंने वर्कर से बात करके देखी, उस महिला ने मुझे बताया कि 3 साल का 54,000 रुपया उसका रुका हुआ है। एक गरीब का 54,000 रुपया, जिस गरीब के पास कुछ नहीं है, रोक के रखना, ये तो अधर्म है।
जी
तो मैं तो सीधे-सीधे इस चीज का समर्थन करने गया था, और पहली बार नहीं, इससे पहले टीएमसी के लोगों ने जो गवर्नर यूनिवर्सिटीज में जो कर रहे हैं उसके खिलाफ एक कन्वेंशन की थी, मैं उसमें भी समर्थन देने गया था। ये इस देश के संघीय ढांचे को बचाने का संघर्ष है। आज टीएमसी करे, कल को केरला में लेफ्ट करे, या डीएमके करे तमिलनाडु में, जो करे उसका समर्थन करना चाहिए, क्योंकि प्रिंसिपल सवाल है। मैं मुख्यतः उस काम के लिए गया था। बाकी वो ममता जी ने आग्रह से बैठा लिया और फिर वो तस्वीर, और तस्वीर का कई बार क्या होता है, वो मैंने वो कहते हैं ना, picture speaks more than 1000 words, तो वो पिक्चर से कई बार बहुत भ्रामक से निष्कर्ष हो जाते हैं, लेकिन वो मेरा काम नहीं है।
चलिए वापस आते हैं हम यूपी पर। चूंकि यूपी सबसे अहम है और यूपी को फतह जिस ढंग से बीजेपी ने 2014 2019 में किया, हमने 2-3 बार आपस में पहले भी बात की है इस तरह के चैट में, लेकिन इस बार फिर अगर देखें यूपी में बीजेपी को लगता है भाई वो तो 80 का नारा दे रहे हैं yogi adityanath और Amit Shah ये सब लोग, लेकिन यूपी की बात अगर करें तो akhilesh yadav और कांग्रेस के बीच अभी सीटों को लेकर कुछ रजामंदी नहीं हुई है। कहा जा रहा है कि कांग्रेस 22-20 सीटें मांग रही है, akhilesh yadav 24 का ऑफर दे चुके हैं, उसमें कुछ सीटें हैं जो उलझी हुई है, जो हर हाल में समाजवादी पार्टी से चाहती है कांग्रेस। समाजवादी पार्टी कह रही है वो सीट हमारी जीतने वाली सीट है, चाहे फर्रुखाबाद सीट हो, चाहे बाराबंकी सीट हो, चाहे बलिया सीट हो, चाहे और ऐसी कई सीटें हैं जिसका घोसी सीट हो, जो जिसको लेकर पेचीदगी और पेच। तो और इस बीच ये है कि akhilesh yadav का एक बयान भी आ गया था 2 दिन पहले, जब उनसे पूछा गया कि आप न्याय यात्रा में शामिल होंगे, उन्होंने कहा पता नहीं कोई कोई इवेंट होता है, हमें बुलाएगा तब तो जाएंगे, और 26 को यात्रा, 16 को माफ करें, यात्रा 16 फरवरी को दाखिल हो रही। क्या लगता है यूपी में ये सब समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के बीच पूरी तरह से सही ढंग से सीट शेयरिंग बहुत जल्द से जल्द हो जाएगा या कुछ फ्रेंडली फाइट की नौबत आ सकती है?
उम्मीद करनी चाहिए कि वो ना आए, क्योंकि उत्तर प्रदेश, जैसा आपने सही बताया, सबसे बड़ा फ्रंट है, सबसे महत्वपूर्ण फ्रंट है। और दूसरा ये कि उत्तर प्रदेश में तो बीजेपी का मुकाबला किया ही नहीं जा सकता अगर विपक्ष एक साथ नहीं आता। सपा, कांग्रेस, रालोद, इन तीन को तो आना ही होगा। तो इसके बगैर कोई रास्ता नहीं है। और वहां फ्रेंडली फाइट का मतलब तो फ्रेंडली तरीके से एक दूसरे को नुकसान पहुंचाना होगा। तो उम्मीद करनी चाहिए कि ये हो। बाकी देखिए, जब सीटों के शेयरिंग की बात होती है, 2, 5, 7 दिन इधर-उधर के बयान जरूर आते हैं अखबारों के अंदर। और मुझे ये विश्वास है कि दोनों तरफ जो क्लेम्स हैं, क्लेम्स इतने अलग-अलग नहीं हैं। जैसे आपने भी कुछ आंकड़ों का जिक्र किया, ये सब आंकड़े एक छोटी सी रेंज के भीतर है। ये कोई नहीं कह रहा कि कांग्रेस को 40 सीट दे दी जाए या ऐसा कुछ हो।
हाँ, नहीं, कहा जा रहा है कई दौर की मीटिंग के बाद कांग्रेस 20 तक आई है और समाजवादी पार्टी 14 तक आई है, 6 सीट पर पेच फंसा हुआ है।
बहुत ही तो जैसा मैंने कहा, आपने बिल्कुल ठीक बताया कि जो रेंज है ये ऐसी रेंज नहीं है जो कि असंभव किस्म की रेंज हो। अमूमन सीट शेयरिंग या समझौतों के अंदर यही होता है कि कुछ राउंड की चर्चा होती है, इसको एक दायरे के अंदर, एक छोटे दायरे के अंदर लाया जाता है डिफरेंसेस को, और फिर लीडर बैठते हैं और कहते हैं चलो इसको ऐसा कर लेते हैं, ठीक है जी, ठीक है जी, ऐसी बात हो जाती है। मैं समझता हूँ अब उस स्टेज पर बात आ चुकी है। पहले मध्य प्रदेश के चुनाव के समय समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के बीच में बिल्कुल व्यर्थ खटपट हुई थी, जिसमें kamalnath जी का वो बयान बिल्कुल दुर्भाग्यपूर्ण था और उसकी वजह से, हाँ, वो बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण बयान था जिसकी कोई आवश्यकता नहीं थी।
अखिलेश वखिलेश वाला kamalnath का बयान।
अरे भाई, आपने अलायंस नहीं करना मत कीजिए, कम से कम इस तरह के बयान देने की तो कोई आवश्यकता नहीं। और उसके बाद फिर समाजवादी पार्टी की तरफ से भी पलटवार हुए थे, ये सब हुआ था। लेकिन पिछले कुछ दिनों से जो मैं देख रहा हूँ, वो अब ज्यादा एक एहसास है कि नहीं, अब इस मामले को और हम ज्यादा खींच नहीं सकते। तो मेरा विश्वास है कि आने वाले कुछ दिन में इन तीनों में, केवल सपा और कांग्रेस में नहीं, सपा, कांग्रेस और रालोद, क्योंकि पश्चिम उत्तर प्रदेश में तो रालोद का आना बहुत महत्वपूर्ण है। रालोद का आना गठबंधन में शामिल होना ही नहीं, रालोद की जो स्ट्रेंथ है उसको ठीक ढंग से इस्तेमाल कर सकना इस गठबंधन के लिए जरूरी है। तो ये तीनों होंगे आने वाले कुछ दिनों में, ऐसी उम्मीद करनी चाहिए। बातचीत चल रही है और बातचीत, मेरा फिर यही कहना है कि ये सब इतना जिम्मेवारी का एहसास इंडिया गठबंधन के शीर्ष नेतृत्व में होगा, ये हमें अपेक्षा करनी चाहिए कि ये सब बातें नामांकन के 2 दिन पहले तक न खींची जाए। क्योंकि गठबंधन तो तब भी हो जाएगा, सीट शेयरिंग तब भी हो सकती है, पुराने जमाने में हो भी जाती थी, लेकिन जो साइकोलॉजिकल डैमेज है, और खासतौर पे ये देखते हुए कि सारा मुख्य धारा का मीडिया इस वक्त modi सरकार के साथ खड़ा है, बीजेपी के भोंपू की मुद्रा में खड़ा है, तो वो तो इंतजार कर रहा है कि छोटा सा भी कुछ मिले, उस चीज को उड़ाया जाए, उस चीज को बड़ा से बड़ा दिखाया जाए, टूट गया, दो फाड़ हो गया, ऐसी कहानियां बनाई जाएं।
अब हाँ सॉरी सर।
इसको देखते हुए मैं समझता हूं इंडिया गठबंधन के नेतृत्व की जिम्मेवारी पहले से भी ज्यादा हो जाती है कि इस सीट शेयरिंग के मामले को जल्द से सुलझाया जाए। 2 सीट ऊपर नीचे से कोई बड़ा फर्क नहीं पड़ता, और यहीं पे नेतृत्व की भूमिका होती है कहने की कि नहीं, नहीं कोई बात नहीं, 2 सीट नहीं मिली कोई बात नहीं, छोड़ दो, भूल जाओ, आगे चलो।
अब
ये अब समय आ गया करने का।
अच्छा, अब हम मान लीजिए उस आइडियल सिचुएशन की बात कर लें कि इंडिया गठबंधन के जो तीन घटक हैं, akhilesh yadav, कांग्रेस और आरएलडी में प्रॉपर गठबंधन हो गया, सब मिल गए। उसके बाद सामने की स्थिति यह है कि बीजेपी का गठबंधन है, जो भी छोटी पार्टियां और जो भी है एनडीए, और एक तीसरा कोण मायावती का है, त्रिकोणीय संघर्ष तो दिख रहा है और इन सब के बीच राम मंदिर का मुद्दा है जो बहुत अहम है, जिसको कोई नकार दे, इनकार कर दे, लेकिन राम मंदिर का एक माहौल जिस ढंग से उद्घाटन के बाद से बीजेपी बनाने की कोशिश कर रही है और लगातार 70 दिनों का बीजेपी का प्लान है, हर रोज हजारों लोगों को अलग अलग लोकसभा चुनाव से ले जाओ ये। तो उस स्थिति में योगेंद्र जी, यूपी में जहां 62 सीटें पिछली बार भी बीजेपी जीत गई थी, अगर हम 14 में चले जाएं तो 71 और 2 73 सीटें हो गई थी। तो यूपी में क्या देखते हैं जब सब, हालांकि ये सवाल हम बार बार पूछते रहेंगे जब तक चुनाव है तब तक, सपा बसपा मिलकर 15 जीत पाए 2019 में, तब बात होगी कि उस समय पुलवामा और सर्जिकल स्ट्राइक था, लेकिन आज भी एक माहौल धार्मिक उन्माद का माहौल बनाया जा रहा है और ये और इसको धार दिया जाएगा अगले 1.5 महीने 2 महीने में। बीजेपी कोई मौका नहीं चूकेगी कि धार्मिक ध्रुवीकरण हो, वो सारे नारे आएंगे अगले 2 महीने में modi जी योगी जी की तरफ से जो धार्मिक ध्रुवीकरण की बुनियाद मजबूत करे। तो यूपी में क्या देखते हैं ऐसी स्थिति में आप?
अजीत भाई, 22 तारीख के करीब या उसके बाद उत्तर प्रदेश घूमने का मुझे मौका नहीं मिला, जिसके बाद मैं खुद मूल्यांकन कर सकूं, तो मैं ही प्रश्न पूछना चाहूंगा। इसमें कोई संदेह नहीं है कि मीडिया में बहुत अच्छा खासा माहौल बना, बिल्कुल एक तरह से वहां तो एक तरफा कारपेट बॉम्बिंग जैसी स्थिति हुई। इसमें कोई संदेह नहीं है कि प्राण प्रतिष्ठा के समारोह के बहाने बीजेपी को गांव-गांव में जाने का मौका मिला, लोगों से जुड़ने, अपने लोगों तक निमंत्रण के बहाने, किसी ना किसी बहाने। ये तो एक राजनीतिक आयोजन था और इसके सहारे बीजेपी ने बहुत बड़े वर्ग तक पहुंचने का प्रयास किया। ये सब बातें, इसमें कोई संदेह नहीं। और इसमें भी कोई संदेह नहीं है कि इस देश का अधिकांश हिंदू इस चीज पे अच्छा ही महसूस करता है कि चलिए राम जी का एक अच्छा भव्य मंदिर बना। प्रश्न जो है वो ये कि क्या ये वोट में कन्वर्ट होगा? क्या ऐसे लोग जो कल तक बीजेपी को वोट नहीं दे रहे थे, जिन्हें लगता था कि ना यूपी में तो भ्रष्टाचार पहले से बढ़ा है, जिन्हें लगता था कि लॉ एंड ऑर्डर की तो स्थिति बहुत खराब है, जिन्हें लगता था कि जो कुछ भी बातें कह लो रोजगार तो हमें नहीं मिला, महंगाई इतनी है, क्या वो लोग इन सब सवालों को भूल के अब केवल मंदिर के नाम पर बीजेपी को वोट देने के लिए तैयार हो जाएंगे? ये इसका मेरे पास अभी उत्तर नहीं है, लेकिन ये प्रश्न है। और अगर 22 तारीख का इतना ही असर था, तो फिर बीजेपी आगे ज्ञानव्यापी पे क्यों पड़ी है, दूसरे मुद्दे क्यों उठा रही है? क्या बीजेपी को खुद एहसास हुआ है कि भाई
यही तो मैंने कहा, इसीलिए पढ़िए, यही मैंने कहा दिया कि धार्मिक ध्रुवीकरण के नए हथियार और ज्ञानवापी जानबूझ के बहुत धार दिया जाएगा उसको कि अयोध्या तो हो गया अब ज्ञानवापी, और कहीं उसके बाद मथुरा की भी बात होगी, तो ये काशी और मथुरा के एजेंडे को धार देंगे। राम मंदिर का मुद्दा है, पीछे देखे तो 50% वोट बीजेपी हासिल कर चुकी है, विधानसभा में जीत है बीजेपी 250 पार जीत चुकी है, तो उन स्थितियों में आकलन क्या कहता है? मैं समझ सकता हूं कि कोई भी इसके बारे में प्रेडिक्ट नहीं कर सकता है, लेकिन फिर भी
इसी सवाल को पलट के हम ये भी पूछ सकते हैं कि अगर राम मंदिर का कार्ड चल गया था और अच्छा चला था, और बीजेपी तो दिन रात थर्मामीटर लगा के बुखार देखती भी रहती है कि भैया कितना हुआ क्या हुआ, अगर उनको लगता कि ये चल गया और अच्छा चल गया और बुखार चढ़ गया, तो फिर ज्ञानव्यापी और ये सब क्यों करते, आगे के लिए बचा के रखते। कुछ है जो हमें अभी तक पूरा समझ नहीं आ रहा, बीजेपी देख रही है। मैं कह रहा हूं कि इस पे हम इन निष्कर्षों पे अभी ना पहुंचे कि भाई ये कार्ड चल चुका है और अब तो पूरा यूपी राममय के साथ साथ बीजेपी मय भी हो गया है। ये सब अभी निष्कर्ष हम निकाल नहीं सकते। हाँ, जो बुनियादी स्थिति उत्तर प्रदेश की थी वो आज भी कायम है, यानी कि जब तक पूरा विपक्ष खड़ा नहीं होता तब तक बीजेपी का मुकाबला नहीं किया जा सकता। और उसमें जो फैक्टर है मायावती जी का, बीएसपी का, वहां देखिए इसमें तो कोई संदेह नहीं है कि बीएसपी का वोट लगातार गिर रहा है, लोकसभा चुनाव में और गिरेगा क्योंकि लगातार गिर ही रहा है। और अब बीएसपी के वोटर को भी समझ आ गया है कि बहन जी गंभीर नहीं है चुनाव लड़ने के प्रति, वो फिर भी एक लॉयल्टी है, उसको लगता है कि भाई जिसने मेरे को पहली बार, जिस हाथी ने इज्जत दी, मैं उसको कैसे छोड़ सकता हूँ, वो जरूर है। लेकिन बीएसपी का वोट लगातार गिर रहा है, इस बार भी गिरेगा। सवाल है कि वो गिरता हुआ वोट अब कहाँ जाएगा? क्या वो वोट का सपा और कांग्रेस और रालोद दावेदार बन पाएगी? क्या कांग्रेस का इस गठबंधन में होना बीएसपी के वोटर के लिए आसान बनाएगा कि वो बीएसपी को छोड़ के आ सके? क्योंकि बीएसपी के वोटर के लिए बीएसपी को छोड़ के सपा की तरफ आना आसान नहीं, रालोद की तरफ आना भी आसान नहीं है। मगर कांग्रेस का होना उस गठबंधन में बीएसपी के वोटर को एक रास्ता देगा कि वो वापस आ सकता है अपनी पुरानी चीज पे। प्रश्न ये भी है कि उत्तर प्रदेश का मुस्लिम मतदाता जो है वो अगर कांग्रेस और सपा का गठबंधन हो जाता है तो फिर वो किस तरह से उसका लामबंदी होगी, ये सब सवाल हैं। मगर आज भी ये चीज संभव है कि बीजेपी को जो पिछली बार का आंकड़ा था उससे कुछ नीचे उतारा जा सके। कोई ये कहे कि बीजेपी एकदम चारों खाने चित्त हो जाएगी उत्तर प्रदेश में, वो आज मुमकिन नहीं लग रहा। लेकिन 80 में से 65 जहां थी, 64 थी, उससे नीचे उतारने की संभावना है, बशर्ते कि विपक्ष अभी से इकट्ठा होके और एक विकल्प पेश करे। बाकी यहाँ पे कांग्रेस की यात्रा निकलेगी, आप देखिएगा कांग्रेस की यात्रा से क्या प्रभाव पड़ता है, क्या असर पड़ता है, क्या जोश आता है, वो भी देखने का विषय है।
हाँ, तो चलिए, बीजेपी 62 थी यूपी में, लेकिन जाहिर है 2000 बीजेपी की बात करें 2014 में बीजेपी 71 थी। अब बहुत सारे लोगों को लगता है कि आज की तारीख में यूपी में बीजेपी और एनडीए को एज है, आप भी वही कह रहे हैं। लेकिन हम ओवरऑल बात करें योगेंद्र जी, जो बार बार ये व्याख्या होती रहेगी और बार बार आपसे पूछा भी जाएगा कि भाई 200 से ज्यादा, शायद 208-10 सीटें ऐसी है जहां 2019 में बीजेपी को 50% से माफ करें 1 लाख से ज्यादा अंतर से बीजेपी को जीत मिली, 200 से ज्यादा, 208-10 होगी सीटें। तो ये जीत का आंकड़ा बीजेपी का इतना फासला है कि उस फासले को पाटना और उसके बाद बीजेपी की मशीनरी, इंडिया गठबंधन की अभी तक वैसी तैयारी नहीं, ये सब देखते हुए अगर आप कहते हैं कि ये चुनाव अभी भी ओपन है, तो इसकी बुनियाद क्या है?
देखिए, एक तो पिछले चुनाव के मार्जिन वगैरह को तो इतना मैकेनिकली गंभीरता से न लें। ये तो इस देश में हमेशा ही होता आया है। 71-77 के बीच में क्या हुआ, 77 और 80 के बीच में फिर क्या हुआ, 84 और 89 के बीच में क्या हुआ, आपने भी देखा है, मैंने भी देखा है।
बिल्कुल।
तो ये जहां वोटर स्विंग होता है वहां तो ये सब चीजें दनादन पलट जाती हैं। हाल ही में हमने तेलंगाना में देखा कितना बड़ा स्विंग हो सकता है। सवाल यही है कि विपक्ष की तैयारी क्या है। बीजेपी के पास तमाम हथकंडों के साथ-साथ बहुत बड़ी एक सांगठनिक मशीन है। तो अगर आप दोनों पार्टियों का वोट मान लीजिए, बीजेपी है, दूसरी तरफ गैर बीजेपी इंडिया गठबंधन है, दोनों का सामान्य वोट का आधार लगभग बराबर है, तो ऐसी स्थिति में बीजेपी ज्यादा सीट लेके जाएगी, क्योंकि उसके पास सांगठनिक आधार है, उसके पास आखिरी मिनट की तिकड़म है, उसके पास सब कुछ है जो कि इंडिया गठबंधन नहीं कर सकता। इसलिए इंडिया गठबंधन को तो एक जन उभार पैदा करना होगा। वो जन उभार करने के लिए उसे ज्यादा काम करना होगा। लेकिन अभी से हम ये निष्कर्ष निकाल लें कि बालाकोट के बाद, याद रखिए 2019 का जो चुनाव का परिणाम था, ये कोई सामान्य चुनाव का परिणाम नहीं था। बालाकोट हुआ था, कम से कम लोगों के मन में पाकिस्तान से युद्ध हो चुका था। वास्तव में हुआ नहीं हुआ वो अलग बात है, लेकिन मन में, टीवी पे
और 24 घंटे के लाइव कवरेज ने युद्ध करा दिया था।
जी, तो वो तो युद्ध तो यही होता है ना, साधारण व्यक्ति थोड़ी जाके लड़ता है, वो तो टीवी पे देखता है, वो मन के अंदर करता है। तो वो एक युद्धोन्माद के बाद का वोट था। उस युद्धोन्माद की स्थिति में क्या आज देश है? मुझे वो दिखाई नहीं देता, है ना? बीजेपी को एडवांटेज रहा है, उसमें कोई संदेह नहीं है। यहाँ पे हम बिल्कुल कोई कोरी कल्पना की बातें करें उसका कोई फायदा नहीं है। लेकिन क्या 2019 की स्थिति में पहुंची हुई है बीजेपी? ये प्रश्न है जिसका हमें जवाब ढूंढना होगा। और प्रधानमंत्री की बात सोचें तो वो तो कहते हैं कि 2019 के युद्धोन्माद के बाद बीजेपी की जो स्थिति थी उससे 70 ऊपर जाएगी।
अब ये तो साइकोलॉजिकल वॉरफेयर ही है ना। इस सिलसिले में मैं जिक्र कर रहा था कि भाई केरला में बीजेपी 70 सीट कहाँ से, एडिशनल 70 सीट कहाँ से आएंगी? मैंने तो पूरा गिना दिया, उसमें आप झारखंड भी जोड़ सकते हैं, उसमें आप बिहार भी जोड़ सकते हैं, क्योंकि 40 में से 39 बिहार की थी इनके पास। तो अब आप बताइए केरला में बीजेपी का ख्वाब ये है कि भाई एक सीट आ जाए, चलिए आप दे दीजिए।
खाता खुल जाए।
तमिलनाडु में बीजेपी का ख्वाब ये होगा कि 3 सीट ले आए, कन्याकुमारी के साथ साथ उनको कोयम्बतूर मिल जाए, रामनाथपुरम मिल जाए, ख्वाब उनके 3 सीट का है। आंध्रा में ख्वाब भी नहीं है कि उनको एक भी सीट मिल सकती है। मतलब बीजेपी वाले को आप कह दो कि भैया मजे से आप किसी सीट पे हाथ रख दो, वो किसी सीट पे उंगली नहीं रख पाएगा जिस सीट में वो एक सीट ले पाए। ये जरूर सोचेगा कि चलिए वाईएसआर के जरिए काम चल जाएगा, टीडीपी के जरिए, लेकिन सीट तो नहीं है ना। और तेलंगाना में इस परिणाम के बाद
तेलंगाना में ख्वाब होगा कि 4 बचा लें।
4 बचा लें, चलिए ज्यादा करेंगे 1 जोड़ लें, ख्वाब ये होगा। आप तो 4 बचाने के भी लाले हैं, लेकिन चलिए 4 का 6, 6 के अधिक तो बीजेपी है नहीं ना भैया वहां कहीं पे। और उड़ीसा में क्या आपको लगता है कि नवीन पटनायक खाली देखते रहेंगे और बीजेपी 20 की 20 सीट ले जाएगी? 8 सीट पे तो ऑलरेडी है। और जो हम सब ने देखा था वो ये था कि 8 सीट उनको एक तरह से बीजेडी की मेहरबानी से मिली थी, कुछ एक तरह की ऐसी एक समझ थी कि भाई सेटिंग सी थी। अब नवीन पटनायक जैसा राजनीतिक खिलाड़ी ये बैठ के देखता तो नहीं रहेगा ना कि भाई चलो बीजेपी को और बढ़ने दो और बढ़ने दो, क्योंकि अंततः खतरा तो उनको बीजेपी से है। और बंगाल, जिसकी हमने काफी चर्चा की, बंगाल में बीजेपी ने जब अपना लोकसभा का चुनाव जीता, चुनाव में 18 सीट जीती, वो बीजेपी का शीर्ष था। उसके बाद विधानसभा चुनाव हुआ है, बीजेपी नीचे आई। विधानसभा चुनाव के बाद बीजेपी के इतने नेता छोड़ छोड़ के भागे हैं पार्टी को। उसके बाद पंचायत चुनाव हुआ है। तो बीजेपी 18 रिटेन कर ले, बहुत बड़ी बात होगी, बहुत बड़ी उपलब्धि होगी बीजेपी के लिए 18 सीट रिटेन करना। तो मैं पूछ रहा हूं प्रधानमंत्री से कि ये जो 70 सीट आपने एडिशनल बताई, उसमें कम से कम 17 का हिसाब तो मुझे दे दीजिए आप। तो चूंकि वो मैं नहीं देख पाता, तो इसलिए मुझे लगता है कि ठीक है, ये साइकोलॉजिकल वॉरफेयर का हिस्सा है और उनका अधिकार भी है, किसी भी नेता का अधिकार है कहना कि भाई वो तो 543 से नीचे ही रहे ना, 543 से ऊंची बात भी कर सकते थे, वो हर एक का अधिकार है इस तरह की बात करना चुनाव से पहले। लेकिन कम से कम आपको इतना तो न्यूनतम बताना होगा ना कि उसका आधार क्या है, उसका प्रमाण क्या है, कहाँ से आएंगी वो सीटें। तो कुल मिला के मैं इस स्टेज पे इतनी ही बात कहना चाहता हूं कि इस साइकोलॉजिकल वॉरफेयर का हम शिकार न बने। जो सच्चाई है देखें, जहां बीजेपी को फायदा है वो है, उससे इनकार ना करें, अपने आप को मूर्ख बनाने का कोई फायदा नहीं है। इसमें कोई संदेह नहीं है कि चुनौती बहुत बड़ी है और चुनौती पिछले दिनों की कुछ घटनाओं से बढ़ी है, लेकिन ये मान लेना कि इतना बड़ा चुनाव का फैसला उससे 2 महीना पहले हो चुका है और अब किया नहीं जा सकता, ये तो परिस्थिति का बिल्कुल गलत मूल्यांकन होगा। बहुत संभावना है, बशर्ते कि जो पार्टी जिस राज्य में लड़ रही है वो जम के लड़े। और अजीत भाई, एक सबक पिछले 10 सालों के इतिहास का ये है कि जिसने भी जब बीजेपी के खिलाफ जम के लड़ाई की है, चाहे वो अरविंद केजरीवाल हो, चाहे वो mamta banerjee हो, चाहे वो किसान हो, वो जीते हैं। तो सवाल ये है कि जम के लड़ेंगे या कि साइकोलॉजिकल वॉरफेयर के सामने हथियार डाल दें।
अब एक सवाल आखिर में, पहले तो जम के लड़ेंगे, उसके लिए वक्त बहुत कम है 2 महीने में, तो जमकर लड़ने जैसा दिखना चाहिए, जो टिल now till date आप भी मान रहे हैं कि नहीं दिख रहा है। हाँ, अब 2 महीने में क्या होता है देखने की बात। एक आखिरी सवाल है, चूंकि आप भारत जोड़ो यात्रा में भी थे शुरुआती दिनों से आखिरी दिनों तक, भारत jodo nyay yatra में भी आप हैं लगातार। भारत जोड़ो यात्रा के दौरान भी मैं कांग्रेस नेताओं से अक्सर सवाल पूछता था, आपसे भी पूछा होगा शायद, कि भारत जोड़ने तो निकले हैं लेकिन वोट कितना जोड़ रहे हैं। तो लोग कहते थे नहीं, हम तो सैद्धांतिक बात, हम वैचारिक धरातल पर, हम मोहब्बत की बात कर रहे हैं, ये कोई चुनाव से वोट से रिश्ता नहीं है। तब भी मैं कहता था लेकिन ये सवाल तो पूछे जाएंगे कि आपके 11 करोड़ से वोट 13 करोड़ हुए नहीं, हुए कि नहीं, और उनके 23 करोड़ से 3 करोड़ कम हुए कि नहीं। लेकिन वो बीत के अब भारत जोड़ो न्याय यात्रा से क्या आपको लगता है, जब इतनी लंबी यात्रा लेकर चुनाव के ठीक पहले निकले हैं और जब ये यात्रा मार्च में खत्म होगी मुंबई में, तब तक नोटिफिकेशन हो चुका होगा और एकदम सारे हथियार के साथ रैलियां और सभाएं हो रही होगी, तो इससे कितना वोट, कितना सीट क्या जोड़ पा रही है कांग्रेस?
अजीत भाई, मैं भारत जोड़ो यात्रा के दौरान भी ये बात कहता था और भारत जोड़ो न्याय यात्रा के दौरान भी कहता हूँ, ये राजनीतिक यात्रा है। ये कहना कि ये यात्राएं राजनीतिक नहीं है, ये बहुत गंभीर बात नहीं है। और एक राजनीतिक दल को राजनीतिक यात्रा करनी चाहिए। राजनीति करने में कोई बुरी बात नहीं है, इस देश को राजनीति की आवश्यकता है। मगर ये सीधे-सीधे चुनावी यात्रा नहीं है, चुनाव के गणित पे यात्रा नहीं है। अब आप पूछेंगे कि भाई चुनाव से पहले चुनाव की यात्रा क्यों नहीं? मैं समझता हूं कि चुनाव का काम 2 हिस्से का काम होता है। पहला काम होता है चुनाव में कि आप एक माहौल बनाएं, आप एक नैरेटिव सेट करें, आप जनता के मन में एक छवि बनाएं, जनता के मन में एक सपना जगाएं। और दूसरा होता है कि फिर उसको बांधें, आप सीटों के अंदर बांधें, उसको आप समीकरण के अंदर बांधें, उस माहौल का आप फायदा लेके उस माहौल से आप बिजली जनरेट करें, चुनावी जो करने का काम है। जो इस वक्त हो रहा है कांग्रेस पार्टी में, मोटे तौर पे कह सकते हैं कि ये माहौल बनाने का जिम्मा Rahul Gandhi ने लिया है और उस माहौल से जो फायदा हो, उस फायदे को कन्वर्ट करने का काम पार्टी के संगठन का है। अब कौन कितना काम कर रहा है वो एक अलग है, लेकिन मैंने शायद पिछली बार भी आपको कहा था, इस यात्रा में कांग्रेस का कोई सारा नेतृत्व चल रहा हो ऐसा कतई नहीं है। इसमें Rahul Gandhi हैं, जयराम रमेश हैं और बीच-बीच में वेणुगोपाल जी होते हैं। बाकी सारा और उस राज्य का नेतृत्व होता है जिस राज्य में यात्रा होती है। यानी कि कांग्रेस का बाकी सारा नेतृत्व खड़गे जी स्वयं और पूरा का पूरा पार्टी नेतृत्व अपने सामान्य काम में लगा है। अगर ये दोनों चीजें हों, यानी कि अगर यात्रा से माहौल पैदा हो और पार्टी नेतृत्व और पार्टी संगठन उसको कन्वर्ट कर सके, तो अपने आप में बुरा मॉडल नहीं है। ये हो रहा है नहीं, ये वक्त हमें बताएगा। फिलहाल इतना मैं देख पा रहा हूं जहां जहां गया मैं, आपने ठीक बताया, मैं मेघालय, नागालैंड, अरुणाचल और सबसे पहले मणिपुर, फिर आसाम, बंगाल, बिहार तक मैं गया, झारखंड में नहीं जा पाया। इन सब जगह एक बात तय है कि कांग्रेस का जो सांगठनिक आधार है और कांग्रेस की जो चुनावी हैसियत है, उससे ज्यादा सफलता इस यात्रा को मिली है। किसी भी जगह पे आप देख लीजिए, सिवाय अधीर चौधरी जी की कॉन्स्टिट्यूएंसी में, जहां उनका चुनावी आधार भी अच्छा है, इसलिए कोई बहुत हैरानी नहीं थी कि वहां पे बहुत अच्छी सफलता, बहुत शानदार सफलता मिली। लेकिन आप कहेंगे देखिए इनका तो चुनावी आधार बहुत अच्छा है वहां। बाकी ज्यादातर जगह पे कांग्रेस का, और किशनगंज में भी आप कह सकते हैं कि कांग्रेस का चुनावी आधार बहुत अच्छा है, बाकी जीती हुई सीटें हैं।
सीट जीती हुई सीट है, मुस्लिम बहुल है।
मगर इसके अलावा बाकी सब जगह कांग्रेस को, आप बताइए, जलपाईगुड़ी में कांग्रेस को जो स्वागत मिला, कांग्रेस को आसाम के तमाम ऐसे इलाकों में, चाय बागान के इलाकों में जो स्वागत मिला, कांग्रेस को नागालैंड में जो स्वागत मिला, अरुणाचल में जहां कोई सीट नहीं है कांग्रेस के पास। इससे एक बात स्पष्ट है कि Rahul Gandhi की यात्रा और न्याय के सवाल पर जनता के बीच में जाना, उनका दुख दर्द सुनना, ये कहीं ना कहीं एक उत्साह पैदा करता है, माहौल बनाता है। क्या ये माहौल पर्याप्त है या माहौल बनाना पर्याप्त है बीजेपी के 22 जनवरी का मुकाबला करने के लिए, बीजेपी के प्रचार तंत्र का मुकाबला करने के लिए, उनके टीवी का मुकाबला करने के लिए? इस सवाल का उत्तर अभी हमारे पास पूरा नहीं है। और दूसरा, इस माहौल से जो भी फायदा हुआ, क्या उस पूरे फायदे को चुनावी सीटों में कन्वर्ट करने की व्यवस्था हो रही है? इसका उत्तर अभी हम नहीं दे पाएंगे, कुछ समय बाद इसका उत्तर हमें मिल पाएगा। लेकिन ये दोनों वाजिब सवाल हैं जिसका जवाब होना चाहिए।
चलिए योगेंद्र जी, बहुत बहुत शुक्रिया। बातें हम लोग लगातार, अभी चुनाव में 2 महीने हैं शुरुआत होने में, कई बार हम लोग बातचीत चर्चा करते रहेंगे। और आपने इतने लंबे 1 घंटे का लगभग हमने 1 घंटे की बातचीत की, और ऐसे भी ये इंटरव्यू नहीं है, एक संवाद है, समझने की कोशिश है। दर्शकों को इससे बहुत कुछ जानकारियां मिलती है। हमारे दर्शक आपको देखते सुनते भी काफी हैं। तो बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए yogendra yadav जी, और दर्शकों का शुक्रिया इस बातचीत को देखने के लिए। नमस्कार।
नमस्कार, धन्यवाद।